सो, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, हम लोग अपने FYERS के ऐप में आ चुके हैं एंड यहाँ पे आप लोगों को मैं बताऊंगा कि अगर हमें India mart बाय करना है और हमारे पास मल्टीपल stocks की लिस्ट होती है और हमें पता नहीं चलता कि यार वो स्टॉक कब ब्रेकआउट दे जाए, तो उसके लिए हमें एक अलर्ट की ज़रूरत पड़ती है। सो, उसके लिए मैं सबसे पहले FYERS पे लॉगिन कर लेता हूँ एंड यहाँ पे अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि आप किस तरीके से क्रिएट अलर्ट कर सकते हो, ठीक है। सो देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पर मेरी वॉच लिस्ट ओपन हो चुकी है। वॉच लिस्ट ओपन पे आपको नीचे शो कर रहा होगा India mart का शेयर, करंट प्राइस भी आपके सामने शो कर रहा होगा 76 74.85 पैसा। हमें बाय करना है इसे अबव 7700 के ऊपर। सो हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग एक अलर्ट क्रिएट कर सकते हैं। What you have to do, you have to just click on that stock. आप स्टॉक को क्लिक करेंगे, आप बॉटम राइट हैंड साइड में देखिएगा आपको यहाँ दिखेगा क्रिएट अलर्ट का। सो क्रिएट अलर्ट पे आपको क्लिक करना है। क्रिएट अलर्ट पे क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ ऐसा टर्मिनल शो होगा। यहाँ पे आप नाम डाल सकते हो। फॉर एग्जांपल एक स्विंग ट्रेड है तो मैं लिख देता हूँ India mart swing trade, okay. And यहाँ पे सिलेक्ट टाइप कर सकते हो। मैं चाहता हूँ जो मेरा लास्ट ट्रेडेड प्राइस होगा वो 7700 के ऊपर होना चाहिए, ठीक है, या फिर उसके पास होना चाहिए। सो यहाँ पर हमारे पास कम से कम 4 से 5 ऑप्शंस दिखा रहे हैं। सो मेरे लिए जो बेटर ऑप्शन है वो है ग्रेटर देन और इक्वल टू। तो मैं greater than and equal to value डाल देता हूँ 7700। सो अगर इसके ऊपर या इसके बिल्कुल पास होगा तो मेरा ये अलर्ट क्रिएट कर देगा और मुझे ये अलर्ट बता देगा, ठीक है। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे क्रिएट कर दिया है एंड वो आपके यहाँ पर शो करना स्टार्ट कर देगा। तो जैसे ही ये 7700 को टेस्ट करेगा या फिर उसके ऊपर जाएगा, ये आपको अलर्ट देना स्टार्ट कर देगा आपके मोबाइल फ़ोन में एंड उसके थ्रू आप इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर ट्रेड कर सकते हो। एक इंपॉर्टेंट फीचर और इन्होंने ऐड करा है, अगर मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँ तो इनके यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आप इनके ऐप्स पे जाते हैं एंड ट्रेडिंग व्यू विजिट्स पे जाते हैं, सो यहाँ पर इन्होंने एक ECONOMIC CALENDAR भी ज्वाइन कर दिया है। तो ये पूरे वर्ल्ड के जो भी इकोनॉमी के रिलेटेड, अ, फैक्टर्स होते हैं वो सारी की सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर पता चल जाती हैं। फॉर एग्जांपल मई 21 को बैंक लोन ग्रोथ आया था, डिपॉजिट ग्रोथ था, तो वो सारे के सारे इकोनॉमिक रिलेटेड जो न्यूज़मेंट्स होती हैं वो यहाँ पर आपको शो कर गई है। अगर आप India के अलावा ऑल ओवर द एशिया कहीं पर भी देखना चाहते हैं कोई भी कंट्रीज़ का, तो आप ग्लोब में सर्च करके उस कंट्री के ECONOMIC CALENDAR को सर्च कर सकते हैं।
सो ये दो फीचर्स उन्होंने बहुत अच्छे ऐड करे हैं जो जनरली हम लोग देखते हैं कि अगर हमें अलर्ट की ज़रूरत होती है तो हमें trading व्यू पे पैसे देने पड़ते हैं, तो वहाँ पे अब ये चीज़ आप लोगों को FYERS के थ्रू फ्री में मिल रही है। सो आप इसको डेफिनेटली देख सकते हैं। एंड अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक का अकाउंट है, आप लिंक के थ्रू क्लिक करके इस पर्टिकुलर पोर्टल पे अपना अकाउंट ओपन करवा सकते हैं।
Hi everyone, welcome to First Investment and my name is Shivansh Bhasin. So जैसा कि आप लोगों ने अभी देखा था कि FYERS पे अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो डेफिनेटली अपना अकाउंट ओपन करवा सकते हैं एंड यहाँ पर आप लोग बहुत ईजिली stocks पे अलर्ट लगा सकते हैं। सो, चलिए आगे फर्दर बात करते हैं। तो आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि कल कौन से stocks पे और निफ्टी बैंक निफ्टी पे किस तरीके से ट्रेड करते हुए चल सकते हैं। आज हम लोग लाइव आए थे प्री मार्केट एनालिसिस पे, प्री मार्केट सेशन पे अराउंड 8:40 AM पे, और हम लोग दस साढ़े दस बजे तक रुके थे। सो, वहां पर मैंने आप लोगों को सारे ज्ञान प्रोवाइड कराए। मैंने आपको निफ्टी का बताया था कि आज पूरे दिन मार्केट क्या रह सकती है और एग्जैक्ट वैसा हुआ, और आप लोगों को निफ्टी पे जो ट्रेड दिया था वो आप लोगों ने फुलफिल करा था। सो अगर आप लोग हमारी लाइव में जुड़े तो प्लीज़ एक बार वीडियो पॉज करके हमें सेक्शन में बताइएगा कि आप लोगों को जो निफ्टी में बताया गया था एग्जैक्ट वैसा हुआ और आप लोगों ने कुछ ट्रेड्स में प्रॉफिट अर्न करे। ठीक है, मैं आप लोगों को चार्ट्स पे दोबारा लेकर जाऊंगा और बताऊंगा किस तरीके से हम लोगों ने करा था। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा कि यहाँ पे आज हम लोग पांच stocks बताने वाले हैं, उसमें से दो stocks एक स्विंग ट्रेड होने वाले हैं। एक मैं ऑलरेडी पहले बता चुका हूँ, वो दोबारा रेडार में आया है तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दिया जाए। करंटली हम लोग स्टिल होल्ड करे बैठे हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे मैंने बिटकॉइन सजेस्ट करा था कल थर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ पे बाय कर सकते हैं डॉलर पे, एंड थर्टी नाइन थाउजेंड डॉलर अभी चल रहा है एंड बहुत वेरियस अदर चीज़ें मैं भी प्रोवाइड करवाता हूँ। सो नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करिए, ट्विटर हैंडल पे फॉलो करिए। मैं हर जगह एक्टिव रहने की कोशिश करने वाला हूँ एंड आप लोगों का हर जगह साथ देने वाला हूँ। एंड एक लास्ट चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ, उसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अपने सेटअप्स की तरफ कि गाइस अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं, जिस तरीके से मैं सेटअप्स लाइव मार्केट के अंदर प्रोवाइड करवाता हूँ स्विंग ट्रेड्स के जनरली, अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं स्विंग ट्रेड्स एंड ऑप्शंस पे तो आप लोग हमें ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा जून से बैच स्टार्ट हो रहा है, नॉट फॉर प्रोग्राम, हम लोग कुछ सिखाने नहीं वाले हैं, बट वहां पर चार्ट्स शेयर करने के साथ आप लोगों को ट्रेड सेटअप्स प्रोवाइड होंगे जिसके थ्रू आप लोग कुछ मंथली इनकम अर्न कर सकते हैं। सो नीचे आप लोगों को एक नंबर दिया होगा, वहां पर व्हाट्सएप नंबर है, आप हमें व्हाट्सएप करिए एंड आप लोग लिखिए यस वी आर इंटरेस्टेड, आप लोगों को सारी डिटेल्स प्रोवाइड हो जाएंगी। सो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं अपने trading सेटअप की तरफ एंड बढ़ते हैं सबसे पहले स्टॉक की तरफ और देखते हैं किस तरीके से परफॉर्म कर सकता है। चलिए सो, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हम लोग अपने trading सेटअप पे आ चुके हैं। सबसे पहला स्टॉक जो मैं आप लोगों के सामने शेयर करने वाला हूँ ये एक स्विंग ट्रेड है जो कि स्टॉक का नाम है H S I L. H ये आप लोगों को याद आ रहा होगा एच एस I L आज मैंने अपने लाइव सेशन पे भी आप लोगों को यूट्यूब पे दिखाया था कि आप लोग बाय कर सकते हैं 208 के आसपास और क्लोजिंग प्राइस इसका दो सौ सत्रह रुपये है। और ये स्टॉक मैंने आप लोगों को बहुत पहले भी सजेस्ट करा हुआ है। सो यहाँ पर आप लोगों को क्लियरली पता है एक वीकली टाइम फ्रेम के अंदर एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न का ब्रेकआउट आया है। ब्रेकआउट आने के बाद आप देख सकते हैं कि इसने दो हफ्ते इसके ऊपर आराम से रुका रहा, ब्रेस बनाते रहा और आज के trading सेशन के अंदर हम लोगों ने एक शार्प अप मूव देखी है। अगर मैं आप लोगों को वन डे के टाइम फ्रेम पे लेकर चलता हूं तो यहाँ पर आप लोग और क्लियरली देख पाएंगे कि वन डे के टाइम फ्रेम पे इसने एक शार्प अप मूव करी, एक ट्रायंगल पैटर्न के अंदर काम करा और एक ब्रेकआउट दिया है आज के सेशन के अंदर। सो यानी कि इसने एक पेनेंट पैटर्न का ब्रेकआउट दिया। मैं आप लोगों को वन आवर के टाइम फ्रेम पे दिखाना पसंद करूंगा। वन आवर के टाइम फ्रेम पे आप देखेंगे एक शार्प अप मूव, एक रेंज के अंदर और एक ब्रेकआउट। सो एक पेनेंट पैटर्न का ब्रेकआउट दिया है और इसके जो टारगेट्स हैं वो टू फिफ्टी रुपीज़ के हैं। यस गाइस, टू फिफ्टी रुपीज़ तक के लिए आप इस पर्टिकुलर स्टॉक को होल्ड करके रख सकते हैं। और अगर आप ये आप लोगों ने इस पर करंटली मेरे लाइव सेशन के थ्रू बाय बना रखा है तो आप लोग हमें चैट बॉक्स पे बता सकते हैं, ठीक है। So let's move to our next stock. Next stock जो हमारा है उस पर्टिकुलर स्टॉक का नाम है पी एन सी इंफ्रा। ये वाला पर्टिकुलर स्टॉक भी एक स्विंग ट्रेड है, मेरे पास ये ऑलरेडी पड़ा हुआ है तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करा जाए। यहाँ पर आप क्लियरली देख पा रहे होंगे कि ये एक रेजिस्टेंस लेवल था। ये देख रहे हैं first time resistance, second time resistance, third time resistance, और इसने रेजिस्टेंस लेवल का एक बहुत बढ़िया तरीके से एक ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद आप देख सकते हैं ऊपर से एक सेलिंग प्रेशर आया और ये नीचे रीटेस्ट होने आया है दोबारा। रीटेस्ट होके अब ये दोबारा ऊपर बढ़ना स्टार्ट कर रहा है। सो यहाँ पर आप क्लियरली देख पा रहे हैं कि यहाँ पर एक अच्छी बाइंग हम लोगों को देखने को इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर मिल रही है। दूसरी चीज अगर मैं आप लोगों को डेली टाइम फ्रेम पे शेयर करूं, सो डेली टाइम फ्रेम पे अगर आप देखेंगे तो एक फ्लैग पैटर्न का भी ब्रेकआउट आया है। आप देख रहे हैं sharp up move, sharp up move आने के बाद आप देख सकते हैं lower lows and lower highs, continuously stock lower lows and lower highs को फॉर्म कर रहा है। अब इसने अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक करा, एक चैनल के रेंज का ब्रेकआउट भी दिया, दो positive sign, third positive sign, retest करके रेगुलरली ऊपर जा रहा है। तीन पॉजिटिव साइन देखने को मिल रहे हैं। अब क्या यहां से कंटिन्यूस रैली कर सकता है? पहली चीज यस, दोबारा कंटिन्यू रैली कर सकता है और तीन सौ रुपए के आसपास जा सकता है। दूसरी चीज, अभी प्रीवियस हाई को ब्रेक कर रहा है तो एक बार नीचे आएगा, नीचे आने के बाद ये कहां तक आ सकता है नीचे, उसकी बात कर लेते हैं। सो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो ये 240 से लेके 235 तक आ सकता है। एक बार ये 235 से लेके 240 तक आ सकता है रिट्रेसमेंट लेने, और फिर एक अप मूव स्टार्ट हो जाएगी इसके अंदर। सो मेरी करंटली बाइंग्स है तो आप लोग पेशेंसली वेट कर सकते हैं, या तो रिट्रेसमेंट का, या तो अगर आप 100 क्वांटिटीज के अंदर बाय करना चाहते हैं तो मैं सजेस्ट करूंगा अभी 40 क्वांटिटीज ही बाय करिए, जब नीचे डिप दे तो 60 क्वांटिटीज और एड ऑन इसके अंदर कर सकते हैं।
एच एस I L अगर आप लोगों ने फ्रेशली बाय नहीं करा तो कल उस पर भी डिप आती है तो एड ऑन कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। Let's move to our intraday stocks. तो सबसे पहला स्टॉक जो मैं आप लोगों के सामने शेयर करना चाहूंगा वो है जुबल फूड। जुबल फूड तो मैंने आप लोगों को पहले भी बता रखा है, इस पर्टिकुलर स्टॉक पे आप लोगों को क्लियरली पता है कि एक ट्रायंगल पैटर्न का एक क्लियर ब्रेकआउट था। उसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसने एक बेस क्रिएट करा हुआ है, ये देख रहे हैं, ये एक बेस, एक डाउनफॉल, एक बेस और एक रैली दोबारा अपसाइड पे स्टार्ट हो रही है। यहाँ पे अगर मैं वन आवर के टाइम फ्रेम पे चलूंगा तो वन आवर के टाइम फ्रेम पे आपको दिखेगा यहाँ पे भी एक पेनेंट पैटर्न फॉर्म हो रहा है, एक शार्प अपमूव एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट कर रहा है। इसका जैसे ही एक ब्रेकआउट आता है एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे और इजीली दिख जाएगा इसे, यहाँ पर देख सकते हैं। सो हमें करना क्या है, करंट प्राइस ट्रेड कर रहा है थ्री जीरो वन फाइव का, हमें बाय करना है जब ये थ्री जीरो टू टू के ऊपर निकलना स्टार्ट करता है और एक अच्छी बाइंग इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर हम लोगों को देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर स्टॉक को आप लोग वॉच लिस्ट के अंदर डेफिनेटली ऐड कर सकते हैं। Let's move to our next stock that is Zeel. Zeel आज हम लोगों ने एग्जिट कर लिया है, हमारे जो दो सौ रुपये के टारगेट्स थे वो आ गए थे एंड यहाँ पर हम लोगों ने एग्जिट कर लिया था, बट मुझे लग रहा है ये अभी भी एक ट्रेड बन सकता है। बट क्या हम लोगों ने जो पोजीशन एग्जिट करी है क्या उस पर दोबारा री एंट्री कर सकते हैं? यस कर सकते हैं, बट मैं अभी सजेशन नहीं दूंगा जब तक एक ब्रेकआउट नहीं आता है, क्योंकि ये एक अभी हर्डल लेवल पे है, अगर आता है तो हमें अपॉर्चुनिटी मिस नहीं करनी है। इस रीजन से मैं आप लोगों को अभी सजेस्ट कर रहा हूँ, अगर कल ही आ जाता है तो कल ही आप लोग ट्रेड कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ अगर आप लोग देखेंगे तो ये एक रेंज के अंदर काम कर रहा है, रेंज के बॉटम पे ट्रेड कर रहा है। रेंज के बॉटम पे इसने एक डबल बॉटम भी क्रिएट करा हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक डबल बॉटम क्रिएट करा है। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज, इसने अपने एक ट्रेंड लाइन का एक क्लियर ब्रेकआउट के ऊपर रुका हुआ है, तो हमें मल्टीपल इंपॉर्टेंट चीजें इसके अंदर देखने को मिल रही हैं। क्या अभी भी ट्रेड कर सकते हैं? नहीं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये इसके लिए सबसे पहले मैं इसका कलर चेंज कर देता हूं आप लोगों के लिए। ये देख रहे हैं, ये इसके लिए सबसे पहले एक रेजिस्टेंस का काम करता था। इसके बाद जब रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दिया तो दैट रेजिस्टेंस बिकम सपोर्ट। जब सपोर्ट का इसने ब्रेकडाउन दिया दैट सपोर्ट बिकम रेजिस्टेंस। सो भी यहाँ पर एक रेजिस्टेंस ये फेस कर रहा है अराउंड टू हंड्रेड रुपीज या टू हंड्रेड वन रुपीज के लेवल पे। करंट प्राइस है जी एंटरटेनमेंट का वन नाइन्टी एट रुपीज। सो अगर दो सौ रुपये के ऊपर ये निकलना स्टार्ट करता है एक अच्छी बाइंग तब इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर हम लोगों को देखने को मिल सकती है। लेट्स मूव टू पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे। सो पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, सो यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे पंद्रह पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे यहाँ एक छोटा सा हर्डल है जो हम लोगों को देखने को मिल ही रहा था। यहाँ पर आप लोगों को और इजीली शो कर गया है।
देख पा रहे हैं यहाँ पर first time resistance, second time resistance, third time resistance लेके नीचे आ रहा है। सो हमें करना क्या है, हम लोगों को पेशेंसली वेट करना है। जब एक ब्रेकआउट आएगा इस लेवल के ऊपर तभी हम लोग एक फ्रेश बाय पोजीशन इनिशिएट करते हुए चलेंगे, ठीक है। 200 के ऊपर हमारे लिए एक फ्रेश बाइंग पोजीशन होगी। सो गाइस यहाँ पर मैंने आप लोगों को कुछ स्टॉक सजेस्ट कर दिए। लास्ट स्टॉक की बात करते हैं, एनएमडीसी। एनएमडीसी भी कल एक ट्रेड बढ़िया बन सकता है, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ वन डे के टाइम फ्रेम पे। अगर आप यहाँ देखेंगे सो आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 135 से ये 215 तक आ गया, ऑलमोस्ट 100% 90% की मूवमेंट दी। मूवमेंट देने के बाद ये नीचे आया, 50% तक फॉल करा, ऑलमोस्ट अपनी पूरी अपमूव का 50% तक फॉल करा एंड आज एक बुलिश इनगल्फिंग कैंडल बना के क्लोजिंग दी है, which is a very good sign. अभी करंट प्राइस की मैं बात करूं तो 183 के आसपास ट्रेड कर रहा है। हमें बाइंग बनानी है 184 रुपीस के ऊपर, जो कि आप ये 138.2% का रिट्रेसमेंट लेवल देख रहे हैं, इसके ऊपर हमें एक बाइंग बनानी है। ये एक स्विंग ट्रेड भी बन सकता है और एक इंट्राडे ट्रेड भी बन सकता है। 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे चलते हैं, फर्दर स्टडी करते हैं। तो फर्दर स्टडी पे मुझे पता चल रहा है, ये देख रहे हैं एक हर्डल है इस लेवल पे। यहाँ पर मैं आप लोगों को और इजीली दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये एक छोटा सा हर्डल आपको देखने को मिल रहा है। फर्स्ट टाइम यहाँ पर इसने एक बार रेजिस्टेंस लिया, ये देखिए फर्स्ट टाइम यहाँ पर इसने पहले सपोर्ट लिया, जब सपोर्ट ब्रेक हुआ दैट इसके लिए रेजिस्टेंस एंड यहाँ पर इसके लिए रेजिस्टेंस बन गया। सो, जब तक इसके ऊपर एक ब्रेकआउट नहीं आता 184 के ऊपर एक अच्छी बाइंग देखने को नहीं मिल सकती। उसके अलावा अगर मैं यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन एनालिसिस भी करता हूँ तो ये देख रहे हैं यहाँ पर भी एक रेजिस्टेंस आ रहा है। सो, जैसे इसका एक ब्रेकआउट आएगा ऑलमोस्ट पाँच छः छः रुपए की बहुत बढ़िया मूवमेंट एनएमडीसी भी दे सकता है। और अगर ये इसके ऊपर जाता है और सस्टेन भी करता है तो ये 200 215 तक ईजिली जा सकता है अपने प्रीवियस हाइस तक। तो इसको तब भी आप ट्रेड करके चल सकते हैं। सो आई होप मैंने आप लोगों को कुछ स्टॉक सजेस्ट कर दिए होंगे। देखिए हर पांच स्टॉक्स बढ़ते नहीं हैं, कुछ बढ़ते हैं कुछ गिरते हैं, इसीलिए आप लोगों को ये पांच स्टॉक्स सजेस्ट करे जाते हैं। Let's move to our Nifty and Bank Nifty analysis. So Nifty Bank Nifty के लिए मैं वन मिनट का टाइम फ्रेम ओपन करना चाहूंगा। वन मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर आप देखेंगे तो यहां पर मैंने आप लोगों को सजेस्ट करा था कि आप लोग निफ्टी बैंक निफ्टी के अंदर एक trading बेट लेकर चल सकते हैं, ठीक है। जब ये कैंडल बनी थी, ये फर्स्ट कैंडल बनी थी, ये वाली फर्स्ट कैंडल, तभी मैंने आप लोगों को बता दिया था कि मार्केट रेंज बाउंड रहने वाली है। मैंने आपको तभी बता दिया था मार्केट रेंज बाउंड रहने वाली है जिस तरीके से ये कैंडल बनी है। दूसरी चीज मैंने आपसे बोला था हमें छह कैंडल का वेट करना है, first, second, third, fourth, fifth and sixth. जब हम लोग छह कैंडल का वेट करें तो हमें पता चला साइडवेज टू अप ट्रेंड है। क्या बोला मैंने? साइडवेज टू एक अप ट्रेंड है। उसके अलावा हम लोग ने क्या करा, हम लोगों ने पेशेंसली वेट करा। हम लोगों ने बोला अप ट्रेंड है तो कोई बात नहीं, प्रीवियस हाई का ब्रेकआउट देना पड़ेगा, बट एक्चुअल में ऐसा नहीं हुआ। ये नीचे आया, नीचे आने के बाद इस लेवल से गैप को फिल करके ऊपर गया। हम लोगों ने तब भी कोई ट्रेड नहीं लिया लाइव मार्केट पे।
ये दोबारा नीचे आया, दोबारा नीचे आने के बाद इस लेवल से जब रिवर्स करा, मैंने आप लोगों के सामने एक ये लाइन ड्रॉ करी थी ना, आप लोगों को याद होगा, मैं आपको शो करता हूँ। मैंने ये लाइन आप लोगों के सामने ड्रॉ करी थी और मैंने आप लोगों को कहा था, सॉरी ये नहीं है लाइन, ये लाइन है, ये मैंने लाइन ड्रॉ करी थी और मैंने आपको कहा था अगर इसका ब्रेकआउट आया इस लेवल से अप मूव के बाद, इस लेवल से अप मूव के बाद इसका ब्रेकआउट आता है तो यानी कि ये बॉटम बन चुका है और ये टॉप बन चुका है। तो मैंने आप लोगों को क्या करवाया, मैंने आप लोगों को फिफ्टीन थाउजेंड सॉरी मैंने आप लोगों को 15,300 का कॉल शॉर्ट करवाया एंड 15,100 का पुट शॉर्ट करवाया। अब आप देखिएगा ये ऊपर वाली लाइन और ये नीचे वाली लाइन के अंदर ही पूरी मार्केट ट्रेड करी है। मैंने शुरुआत पे कहा था मार्केट रेंज बाउंड रह सकती है लाइव सेशन पे, और पूरे टाइम देख रहे हैं ये पूरे टाइम रेंज बाउंड रही है, पूरे टाइम। आप क्लियर देख सकते हैं, अपने ब्रेकआउट देने की कोशिश करी बट सस्टेन नहीं करा। हमारा स्टॉप लॉस जो था, हमारा स्टॉप लॉस था 15,280 रुपीस का और हाई था 15,260 का। दोबारा नीचे आया एंड उसी रेंज के अंदर। सो, दोनों के अंदर हम लोगों को प्रॉफिट बुकिंग बहुत बढ़िया देखने को मिली है एंड माई सेल्फ पर्सनली मैंने भी बहुत अच्छा रिटर्न दोनों के अंदर अर्न करा है, कॉल शॉर्ट करके एंड पुट को शॉर्ट करके। तो मेरे को टेन लॉट्स के हिसाब से दोनों में बहुत बढ़िया प्रॉफिट मिल ही गया था एंड मैंने अपनी प्रॉफिट बुकिंग कर ली थी। मैंने इस फॉल पे नहीं, मैंने अराउंड यहाँ पर ये कैंडल दिख रहे हैं, इस कैंडल पे मैंने अपनी प्रॉफिट बुकिंग कर ली थी, ठीक है। सो आई होप यहाँ पर आप लोगों को पता चल गया होगा। अब क्या करना है, मैं पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम ओपन कर रहा हूँ। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे मैं दोबारा बता रहा हूँ, ये एक रेंज बन चुकी है। इस रेंज का अगर आइदर साइड ब्रेकआउट आता है तो बाइंग करनी है, इस रेंज के नीदर साइड अगर डाउन साइड आता है तो आप लोगों को शॉर्ट करना है। बट अगर ब्रेकआउट आता है तो सर अच्छी क्वांटिटीज पे बाय कर सकते हैं, येस कर सकते हो। बट अगर शॉर्ट आता है तो मिनिमम एक या दो लॉट पे ट्रेड कर लेना, ज्यादा मत करना, ठीक है। ये रिस्की है, शॉर्ट कवरिंग आ जाएगी बहुत तेजी से, बाइंग आ जाएगी दोबारा। तो साइडवेज टू अप ट्रेंड है हमारे लिए, डाउन साइड नहीं है। पंद्रह हज़ार दो सौ, पंद्रह हज़ार दो सौ पचास का लेवल इंपॉर्टेंट है, अगर उसका ब्रेकआउट होता है हम तभी ट्रेड करेंगे। बैंक निफ्टी कल जब हम लोग आए थे तो बैंक निफ्टी पे मैंने आपको बताया था पैंतीस हज़ार सत्तर का लेवल अगर ब्रेक होगा तभी हम लोग ट्रेड करेंगे, ठीक है। तो यहां पर हम लोग आते हैं अपने पांच एक मिनट के टाइम फ्रेम पे, एक मिनट के टाइम फ्रेम पे आते हैं तो ये देख रहे हैं, यहां देखिएगा ये एक अपमूव आई, सी दिस, ये एक अपमूव आई। इस लेवल पे हम लोगों ने स्टार्टिंग पे देखा पंद्रह हजार, थर्टी फाइव थाउजेंड सेवेंटी आया और एक शार्प फॉल आ गई। तो मुझे पता था, जो मैंने आप लोगों को बताया था एक रेजिस्टेंस है उस लेवल पे। Same goes with Nifty, Nifty भी यहां तक आया, मैं इसको आप लोगों के लिए हटा देता हूं कि क्लियर हो जाए, ठीक है। निफ्टी भी इस नीचे तक आया तो हम लोगों ने इसका बेस लिया एंड ये हम लोगों ने एक टॉप ले लिया। टॉप लेने के बाद हम लोगों ने एक रेंज डिसाइड कर ली, जो कि एक रेंज आ रही है इस लेवल पे।
ठीक है, ये एक रेंज। जब इस लेवल का इस लेवल से ब्रेकआउट आया तो यहाँ पर हम लोग एक ट्रेड ले सकते थे कि 35,100 का कॉल शॉर्ट कर सकते थे और 35,500 का पुट लॉन्ग कर सकते थे, ठीक है, सॉरी शॉर्ट कर सकते थे। पूरे टाइम इस रेंज के अंदर काम करा, बट मैं जनरली बैंक निफ्टी पे ट्रेड नहीं करता। मैंने लाइव सेशन पे आपको बताया था कि मैं बैंक निफ्टी पे ट्रेड नहीं करता, मैं निफ्टी पे ही ट्रेड करता हूँ जब भी मार्केट साइडवेज रहती है। अप ट्रेंड की बात नहीं कर रहा, साइडवेज पे। तो आप देखेंगे पूरे टाइम मार्केट साइडवेज रही, उसके बाद एक ब्रेकआउट इसने दिया एंड फिर नीचे आ गई। तो ये ब्रेकआउट पे ये हमारे स्टॉप लॉसेस हिट हो चुके होते, बट जनरली यहाँ पर हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते थे क्योंकि बैंक निफ्टी हम लोग ट्रेड करते ही नहीं है। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे चलते हैं। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे मैं दोबारा बता रहा हूँ, पंद्रह मिनट पे आपको करना क्या है, ये देख रहे हैं प्रीवियस कैंडल ने क्लोजिंग भी दी है। सो अभी हमें क्या करना है, हमारे लिए मार्केट बुलिश है, मेरे लिए मार्केट अभी एक बुलिश है। सो इस रेंज के अंदर मार्केट रह सकती है। हम लोग जब कल सुबह लाइव आएंगे तब आप लोगों के साथ शेयर करेंगे कि किस तरीके से मार्केट काम कर सकती है। सो कल मैं आप लोगों के साथ दोबारा लाइव आने वाला हूं गाइस। सो अगर इस वीडियो पे थाउजेंड लाइक्स आते हैं तो मैं तभी आप लोगों के साथ लाइव आऊंगा, वरना मैं कल लाइव नहीं आऊंगा। इतनी बात आप लोग याद रखना, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत कर रहा हूं तो मेरे लिए लाइक्स आना प्लीज़ इंपॉर्टेंट है, ठीक है गाइस। सो आप लोग मुझे प्लीज़ बता सकते हैं अगर ये लाइक अगर थाउजेंड लाइक्स आते हैं सो डेफिनेटली मैं वीडियो आप लोगों के सामने लाइव सेशन डेफिनेटली करूंगा। सो गाइस मैं इसी के साथ वीडियो को एंड करता हूं। आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी और आप लोगों को इंटरेस्ट यहाँ पर आया होगा। सो अगर आप लोग इंटरेस्टेड है तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं और हमारे साथ जुड़ सकते हैं। So thank you so much guys for listening to me, listening this whole video. Bye bye.